नमस्कार, वीकेबी विशेष में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट मीनाक्षी। पिछली गठरी पिछली यादें गठरी में बांधकर करें नए वर्ष का इंतजार, लाए खुशियों की बारात। इसी तरह गुड़ी पाड़वा की परंपरागत शुरुआत के साथ आज वीकेबी विशेष में आप सभी का फिर एक बार स्वागत है। नए वर्ष का इंतजार कर रहे हैं हम, गुड़ी पाड़वा हम सेलिब्रेट करने वाले हैं। गुड़ी पाड़वा एक नए वर्ष की शुरुआत होती है। इस गुड़ी पाड़वा में क्या खास है, राशियों का किस तरह आप पर प्रभाव पड़ सकता है, राशियों पर इस बार गुड़ी पाड़वा का किस तरह प्रभाव पड़ सकता है, अलग अलग राशियों का किस तरह फल प्राप्त हो सकती है, पूजा इस बार किस तरह करनी चाहिए, सारी बातों पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ हैं ज्योतिषाचार्य विशेषज्ञ, वास्तु विशेषज्ञ, अंकशास्त्र विशेषज्ञ, टैरो कार्ड मास्टर, जाने माने ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन जी। मोहन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते, नमस्कार।
मोहन जी, गुड़ी पाड़वा एक नए साल की शुरुआत और एक बहुत बड़ा पर्व, एक बहुत पवित्र पर्व और एक बहुत ही पवित्र त्योहार गुड़ी पाड़वा, अगर आपसे जानना चाहें तो क्या होता है?
हाँ जी, देखिए, गुड़ी पाड़वा हमारे सनातन धर्म में, ये maharashtra में हमारे बहुत बोला जाता है गुड़ी पाड़वा को गुड़ी पाड़वा, लेकिन इसका असल नाम है अपना आ, इसका संस्कृत में बोला जाता है युगश्च आदि युगादि ही करके, है ना।
हम्म
इसी दिन पे भगवान ब्रह्मा ने सृष्टि का निर्माण शुरुआत किया पहला।
जी
दूसरा, इसी दिन पे शालिवाहन राजा नाम थे हमारे पुराणों में बहुत पुराने, तो वो शालिवाहन राजा ने मट्टी के पुतले बना के इसी दिन पे मंत्र शक्ति से वो मट्टी के पुतलों में शक्ति बढ़कर उस मट्टी के पुतलों की सेना में शक्ति भरते हुए दुश्मनों को हराया था।
जी। हम्म ओके।
इसी को बोलते शालिवाहन शका संवत्सर, विक्रम संवत्सर करके बोला जाता है।
हम्म
अब ये ये हमारा जो है संवत्सर हर एक गुड़ी पाड़वा में नया संवत्सर चालू होता है, ठीक है।
अच्छा।
हमारे कैसे टोटल साठ संवत्सर है, वो पीरियोडिकली रिपीट रिपीट होता है, ठीक है।
ओके। जी।
ये जो हमारा संवत्सर है इसको इसका नाम है शुभकृत नाम संवत्सर दो, अपना आने वाले शनिवार यानी दो तारीख अप्रैल से दो हज़ार बाईस को चालू हो रहा है।
अच्छा।
ये शुभकृत नाम संवत्सर जो है नया संवत्सर है, और इसके पहले वाला जो संवत्सर था, पहले वाला वो है प्लवनाम संवत्सर।
हम्म अच्छा।
ये प्लवनाम संवत्सर में जो अपना आपने तो देखा रहेगा कोरोना पीक पे था और अभी रशिया और यूक्रेन का वॉर शुरू हो गया है।
हम्म जी। जी।
ये प्लव यानी क्या होता है, कुछ छेदना, कुछ चीज को खोदना, कुछ खराब करना, कुछ अच्छा करना, ठीक है।
जी।
इसमें कैसा, प्लव में पिछले संवत्सर में बहुत सारी चीजें खराब अच्छे हुए, बट लेकिन there is a past story now.
जी।
अभी ये नया संवत्सर शुभकृत नाम संवत्सर जो है बहुत अच्छा लेकर आएगा लोगों के लिए संवत्सर।
यस। हम्म जी।
लेकिन इसमें भी एक भेद होता है। भेद क्या होता है, संवत्सर का एक मायने रहता है, संवत्सर का एक गुण होता है, लेकिन संवत्सर का जो राजा बनता है, जो मंत्री बनता है, उनका भी एक गुण निर्णय होता है, जिसके वजह से संवत्सर में मिला जुला फल मिलता है।
अच्छा। जी। ओके। हम्म जी।
इसको हम आगे हमारे प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे।
जी।
ये संवत्सर का राजा कौन है, मंत्री कौन है, और इस संवत्सर का अपना सस्याधिपति कौन है, मेघाधिपति कौन है, इसके ऊपर हम डिस्कस करके विस्तार से बताएंगे लोगों को इस दुनिया को फल क्या मिलना है इस संवत्सर का।
जी। जी।
ठीक है, पहली बात देखो, पहली बात ये बोला।
जी।
दूसरा ऐसा है, गुड़ी पाड़वा यानी क्या है?
हम्म।
गुड़ी पाड़वा यानी हमारे हिंदू धर्म का, सनातन धर्म का न्यू ईयर, यानी नया वर्ष।
नया वर्ष ये है।
असल में नया वर्ष ये है हमारे लिए, ना ही हमारा इकतीस दिसंबर का रात जो मनाते हैं that is different, वो कैलेंडर एक न्यू ईयर है, इंग्लिश न्यू वेस्टर्न न्यू ईयर।
हाँ ji, that is Hindu वर्ष के अनुसार।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। तो ये सनातन धर्म हमारा जो मनाया जाता है, चैत्र मास का शुद्ध शुक्ल पक्ष प्रतिपदा को मनाया जाता है।
जी। जी।
जो चैत्र मास का पहला शुक्ल पक्ष आता है प्रतिपदा, उसको मन इसी दिन से चैत्र का नवरात्रि भी चालू होता है।
हाँ।
जो चैत्र का नवरात्रि एंड होता है अपना रामनवमी में, ठीक है।
हाँ हाँ जी।
और कहा जाता है हमारे पुराणों में, ये चैत्र का जो अपना शुद्ध शुक्ल पक्ष जो अपना गुड़ी पाड़वा का दिन है, इसी दिन पे भगवान राम ने वाली नाम के जो वानर राजा था, दुष्ट राजा था, उनका वध किया भगवान राम ने।
हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा।
सुग्रीव को सिंहासन पे बिठाया, इसी दिन पे वाली का वध करके सुग्रीव को सिंहासन पे बिठाया। गुड़ी पाड़वा का भी महत्व है। तब से, जब से भगवान राम ने ये वध किया, जब से ये हुआ, तब से हमारे maharashtra में हम गुड़ी पाड़वा मनाते आ रहे हैं।
अच्छा। हम्म हम्म
गुड़ी पाड़वा का महत्व कैसा है, जो हम गुड़ी बांधते हैं ऊपर तांबे का, वो पूरा सृष्टि का ये निर्माण निर्मित दिखाता है, यानी पूरा सृष्टि ब्रह्म ब्रह्म का सृष्टि, ठीक है।
हम्म। अच्छा। जी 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 जी।
और जो उसमें हम लोग नीम के पत्ते, आम के पत्ते बांधते हैं, नीम के पत्ते आगे निरोगता, अच्छे विचार और हाइजीन को दिखाता है।
हम्म। हाँ। अच्छा। दिखाता है।
आम के पत्ते संपन्नता, पैसा और खुशहाली दिखाता है।
जी।
और जो अपने रेशमी कपड़ा रहता है, that is nothing but Lakshmi का स्वरूप है, ऐश्वर्य है, ठीक है।
हम्म। जी जी जी।
और फूल का माला जो पहनाते हैं हम उसको, वो फूल का माला आकर इसका विजय का प्रतीक है, यानी जो हम बुराई पे अच्छाई का विजय विजय जीत मानते हैं।
हाँ। जी। अच्छाई की जीत, हाँ। जी।
और जो उसको जो पोल, ये जो हम लोग बम्बू का डंडा वगैरह बांधते हैं या पोल वगैरह बांधते हैं, वो निर्मित करता है सृष्टि का स्थानु, भगवान का स्थानु।
हाँ हाँ। जी।
स्थानु यानी कैसा होता है, भगवान शंकर को सिर स्थानु करके बोलते हैं।
जी। अच्छा।
स्थानु यानी पिल्लर, यानी वो जो पिल्लर है भगवान, ये सारे संसार का समस्त सृष्टि का पिल्लर यानी का भगवान।
हाँ। जी।
आप उसको भगवान नारायण बोलो, राम बोलो, हनुमान जी बोलो, गणपति बोलो, but ultimately the God is one.
जी।
वो परमात्मा का जो शक्ति है, वो शक्ति का द्योतक है वो, यानी गुड़ी पड़वा का इतना बड़ा महत्व है।
एक्चुअली।
अगर इस पे हम और भी चर्चा करेंगे शायद दो प्रोग्राम भी कम पड़े अपने को।
हाँ।
खैर ठीक है, हाँ जी
जी जी, महत्व तो बहुत ज़्यादा है। और अ, पंडित जी, गुड़ी पाड़वा को नववर्ष की शुरुआत कहते हैं। अलग-अलग रिलीजन्स में इसे अलग-अलग नामों से पुला- अ, पुकारा जाता है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
जैसे सिंधी कम्युनिटी का नया साल होता है चेटीचंड, अ, Jhulelal जयंती इसे कहते हैं, उगादी कहा जाता है साउथ में।
absolutely,
ये अलग-अलग महत्व, लेकिन दिन एक ही है, नववर्ष की शुरुआत।
yes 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 yes.
क्या कहेंगे?
देखिए, पहली बात कैसा है, ये जो अपना दिन है, ये दिन बहुत बड़ा दिन है हमारे लिए, उसीलिए हम हिंदू लोग इसको न्यू ईयर मानते हैं।
न्यू ईयर मानते हैं।
हालांकि हम वेस्टर्न यूज कर रहे हैं, बट रियली स्पीकिंग ये ना हमारा नया साल है।
जी।
और इस साल में कैसा होता है सुनो, अभी चेटी चंड हम लोग सिंधी में बोलते हैं, उसके अंदर झूलेलाल महाराज का जन्म हुआ है।
जन्म हुआ।
झूलेलाल महाराज कौन है? भगवान वरुण भगवान के अवतार है।
जी जी।
वो संपन्नता लक्ष्मी पुत्र बोल सकते हैं, लक्ष्मी के भाई बोल सकते हैं उनको, और वो संपन्नता के द्योतक है।
हम्म
उसीलिए देखो हमारे हिंदुस्तान में एक तो अतिशयोक्ति होगा बोलना, लेकिन हिंदुस्तान में देखना मेजॉरिटी बहुत सारा चीजें बिजनेस में सिंधी कम्युनिटी आगे देख लेना, because उस भगवान का आशीर्वाद उस कम्युनिटी पे है, because उनका पूजा करते हैं वो।
वेरी जी
कभी भी हम इसको एक अंगीकार नहीं कर सकते या उसको मना नहीं कर सकते कि जिस भगवान का पूजा करते हैं ना वो उनका हाथ जरूर होता है, ये इसका साक्षात एक प्रूफ है, ठीक है।
जी जी
लेकिन दूसरी बात कैसा है, अपना ये जो हम गुड़ी पड़वा में मनाते हैं हर संवत्सर का, जैसा हम ये ये जो संवत्सर है नया संवत्सर है, इसको बोलते हैं शुभ कृत नाम संवत्सर।
हम्म हम्म
शुभ कृत यानी शुभ करने वाला, यानी ये खुशखबरी हमारे सबके लिए कि ये जो साल है ये साल सारे संसार के लिए पिछले साल से बेहतर रहने वाला, लेकिन थोड़ा सा इसमें कमी आता है।
हाँ।
क्या कमी आता है?
जी।
हर संवत्सर का राजा होता है, हर संवत्सर का मंत्री होता है, हर संवत्सर का सेनाधिपति होता है।
जी।
तो ये साल में कैसा है अपना, ये साल में अपना राजा है शनिदेव।
हम्म
अभी आपको तो मालूम है शनिदेव कौन है करके, दंडाधिपति, न्यायाधिपति।
हाँ।
और शनिदेव कैसा है, शीघ्र फलदायी रहता है।
हाँ।
शीघ्र फलदायी ने कैसा, आपने अभी कुछ कर्म किया तो इसी जन्म में चुकाना पड़ेगा, वो छोड़ दे, क्योंकि साढ़े साती हो गया, ढैया हो गया, सबको प्रचलित है।
जी। हाँ।
उनको तो मालूम है साढ़े साती वाले ढैया वाले शनि मंदिर में पहले जाते दर्शन के लिए कि प्रभु हमारे पे कृपा करो, हमारे आप पे कृपा दृष्टि रहे तो काम को तकलीफ कम देना।
जी। जी।
उसी प्रकार से ये जो शुभकृत नाम संवत्सर है, इस संवत्सर का राजा है शनिदेव।
हम्म जी।
तो इस गुड़ी पाड़वा से लेके अगले गुड़ी पाड़वा तक का सारा संसार को राज करने वाले शनिदेव हैं।
अच्छा।
पहली बात, न्याय, अधर्म में चलने वालों को बहुत त्रास होना है, परेशानी होने वाला है। न्याय में जो चलेंगे उनके लिए बहुत फलदायी रहेगा, ठीक है।
जी।
दूसरा, ऑयल का मार्केट, लोहे का मार्केट और लेबर्स को लेके परेशानी रहेगा इस साल में।
अच्छा।
मंत्री यानी जो सत्ता में बैठे राजा, वो आप प्रधानमंत्री मान लो या प्रेसिडेंट मान लो, जो राजा हैं और जो मंत्रीगण हैं उनके अंदर थोड़ा टकराव होने का योग बनता है पॉलिसीज को लेकर।
जी। जी। हम्म हम्म अच्छा।
हाँ जी, संवत्सर का ये सब होता फल।
हम्म
दूसरा है ये जो अपना मंत्री जो हैं इस संवत्सर के, वो संवत्सर के मंत्री है गुरु बृहस्पति।
हम्म जी। हाँ। हाँ।
बृहस्पति होने से सही रहेगा, लेकिन क्या होता है, शनि का अपना कारकत्व तरीका है काम करने का, गुरु का अपना तरीका है, तो उसमें टकराव होने की वजह से बहुत सारे गवर्नमेंट के पॉलिसीज हो गए, बहुत सारे गवर्नमेंट्स में टकराव होगा world wide.
जी।
I am not about only India, world wide में प्रॉब्लम रहेगा।
world.
और यूक्रेन और रशिया का जो वार चल रहा है उसमें भी ये साल स्टॉप होने का योग बनता है।
जी।
मे बी बड़े कोई लीडर को ऐसा कोई धक्का पहुंचेगा या उनको कोई कष्ट होएगा या उनकी मृत्यु भी हो सकती है बड़ी कोई लीडर की, तो उसके वजह से ये वॉर एंड होने का योग बनता है Because of संवत्सर।
राइट।
जी।
दूसरी बात कैसा है, ये जो संवत्सर इस संवत्सर के सेनाधिपति हैं, सेनाधिपति कौन है?
हाँ।
बुध ग्रह, मर्क्यूरी।
अच्छा।
बुध ग्रह सेनाधिपति होने के नाते उनको मेघाधिपति बोलते हैं, अर्घ्याधिपति बोलते हैं। तो बारिश कहीं कहीं बहुत अच्छा रहेगा, कहीं कहीं बहुत कम रहेगा, और बारिश को लेकर व्यापार वर्ग को परेशानी होने का योग बनता है।
अच्छा।
कॉमर्स कमर्शियल फील्ड में बारिश को लेकर परेशानी हो सकता है।
जी।
मे भी ऐसा हो सकता है कि जहां पे बारिश नहीं होना तो ज़्यादा हो जाए, कम होना, तो नेचुरली वो कम्युनि कमर्शियल इफेक्ट होएगा, शेयर मार्केट इफेक्ट होएगा।
हाँ।
और रसाधिपति, रसाधिपति भी बोलते हैं, रसाधिपति यानी who rules, जो सारे के सारे संसार के लिक्विड चीजों को, रसों को डील करते हैं, रूल करते हैं, वो कौन होते हैं?
अच्छा।
जैसा पानी हो गया, नदी का पानी हो गया, सॉफ्ट ड्रिंक्स हो गए, पीने वाले पदार्थ, तरल पदार्थ हो गए, और जैसा अपने रिजर्वॉयर्स पानी का आपूर्ति हो गया, इन सारे चीज़ों को चंद्रमा रूल करते हैं।
हम्म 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 जी। जी। हम्म हम्म जी।
अभी देखो इस नक्षत्र में, इस राशि में क्या हो गया, हम तो बोल रहे हैं, लेकिन इसमें कैसा है, चंद्रमा आके सूरज के साथ और चंद्र के साथ, बुध के साथ बैठे हैं।
हम्म हम्म
चंद्रमा आकर सूरज और बुध के साथ बैठने से क्या होता है, इसमें क्या होगा, रसाधिपति अपना चंद्र चंद्र चंद्राधिपति होने के नाते डेयरी प्रोडक्ट बढ़ेंगे, लेकिन बहुत सारे जो सॉफ्ट ड्रिंक्स के चीजें हैं उनमें उथल पुथल बहुत नजर आएगा, परेशानी नजर आएगा।
अच्छा। हम्म हम्म
हो सकता है तीन चार सॉफ्ट ड्रिंक्स ऐसे भी निकले जिसके वजह से गवर्नमेंट को बैन करना पड़े, ऐसे भी बात ही चलेगा संवत्सर के चलते, ये फल है।
हो सकता।
और मेन रसाधिपति होने के नाते क्या होते हैं, चंद्र होने के नाते बुध के साथ बैठना, सूरज के साथ बैठना, मीन राशि में गोचर बैठने से क्या दिखाता है कि जो कंपनियां बेवरेजेस बनाते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स बनाते हैं, उनमें उथल पुथल रहेगा because of the Samvatsar.
हम्म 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 रहेगा। अच्छा।
And begin इसके इसका अंत क्या है, शनिदेव ये अपना राजा होने के नाते जो लोग लिकर कंपनीज बनाते हैं उनको ये साल थोड़ा धक्का पहुंचने का योग बनता है, because Shanidev doesn't like those things, वो शनिदेव को वो चीजें पसंद नहीं है, ठीक है।
जी। हाँ। अच्छा। जी। जी।
और रही बात धान्याधिपति, देखो हमने डिस्कस किया राजा, आ, मंत्री, सेनाधिपति, रसाधिपति, अभी हम लास्ट में बात कर रहे हैं धान्याधिपति।
जी।
धान्याधिपति धान्य तो सबको मालूम है, धान्य ने क्या चीज, अनाज।
अनाज।
हर चीज के अनाज के ऊपर धान्याधिपति का कंट्रोल होता है पर्टिकुलर संवत्सर में।
जी।
इस संवत्सर में कैसा, हमको शुक्रदेव आकर शुक्राचार्य शुक्रदेव आके धान्याधिपति हैं, यानी धान्याधिपति शुक्राचार्य शुक्राचार्य शुक्रदेवता होने के चलते कॉटन इंडस्ट्री फलेगा फूलेगा, बाकी जो धन धान्य जो उत्पन्न होता है हमारे देश में वो फलेगा फूलेगा, अच्छे ग्रेन्स, अच्छे उत्पाद होंगे धान्य के, वो खुशहाली रहेगा, हमारा देश का एक्सपोर्ट का जो कैपेसिटी है वो बढ़ेगा, और लोग अच्छा खाना पीना खाने का health health high health conscious होकर हाइजीन को समझने वाले का एक ट्रेंड बनेगा इस देश में अभी ये साल, ठीक है।
अच्छा। जी। हम्म हम्म
और सबसे बड़ी बात इसमें धान्याधिपति होने के नाते क्या होता है, देखो इधर समझने वाले बात समझो, शुक्र मकर राशि में है, शनि के साथ है, मंगल के साथ है, ठीक है।
हम्म
इधर क्या हो रहा मालूम है क्या, some kind of medical terminology बन रहा है इधर।
अच्छा।
तो धान्याधिपति शुक्र होने के नाते क्या होता है, people will Go for some hygienic diet plans always.
अच्छा,
ऐसा होएगा ना, लोग हाइजीनिक डाइट प्लान खाने पे विचार करेंगे, ऐसे जो मिला वो खा रहे हैं, ऐसे नहीं। ये जो प्रचलन है हाइजीन का, डाइट प्लान का, ये बढ़ने वाला है ये साल
ये बड़ा है क्योंकि कोविड के बाद लोग हेल्थ कॉन्शियस हुए हैं।
और बढ़ने वाला है अभी। That is true, आप जो बोल रहे हो फैक्ट है वो, लेकिन और बढ़ने वाला है because वो तो प्लस था, लेकिन ये शुक्र इस साल का धान्याधिपति होने के नाते शुक्र क्या करेंगे, he will promote prosperity, he will promote hygiene, he will promote nutrition value.
hmm, ji जी हाँ, okay Okay,
Ladies भी हैं या घर के माता बहन हैं, वो लोग भी बोलेंगे भाई तुम ये खाओ ये मत खाओ, ज्यादातर योगा की तरफ मुड़ेंगे लोग।
हाँ
This things और ये चीजें होंगे इस साल, ठीक है।
जी जी जी
अब देखो ये हो गया, हमने डिस्कस किया राजा कौन है, मंत्री कौन है, ये है। देखो एक बात मैं इस संवत्सर के ऊपर बोलूंगा, एक मैं आपको विशेष बात बताता हूँ ज्योतिषा ज्योतिष का।
जी हम्म
पहली बात देखो, हमारा हमारा जो इंग्लिश कैलेंडर कैलेंडर जो शुरुआत हुआ one one two thousand twenty two, वो था अपना शनिवार को।
हाँ जी
ये संवत्सर जो गुड़ी पाड़वा है शनिवार को, इस संवत्सर का राजा शनि शनिदेव, और one one two thousand twenty two add करो, वो नंबर आता है एट, ऐड करके देखो आप न्यूमरोलॉजिकली।
जी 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 जी
तो ये सारी चीजें क्या दिखाता है, शनिदेव सच में इस साल के राजा हैं।
जी
यानी अगर तुमको जिंदगी में प्रॉस्पर करना है, खुश रहना है, ये गुड़ी पाड़वा में तुमको वो सारी चीजें पाना है जिंदगी में तुम पाया नहीं है, उसके लिए तुमने शनिदेव की उपासना करो, न्याय में चलो, धर्म में चलो, माता पिता की खूब सेवा करो, बड़े बुजुर्गों का सम्मान करो, गुरुजनों का सम्मान करो, और जो लोग लेबर है, काम करते हैं आपके लिए, उनका मान सम्मान अवश्य करें।
जी हम्म हम्म अच्छा, बहुत ज़रूरी है।
भले वो लो लेवल का वर्कर हो, हाई लेवल का वर्कर हो, उनको मान सम्मान जरूर करें।
जी
और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात कैसा है, शनिदेव को अधर्म पसंद नहीं है, ना खाने पीने में ना आचार विचार में।
हम्म जी जी
कृपया सारे के सारे चीज लोग जो भी हैं वो धर्म में चलने का प्रयत्न करें तो शनिदेव का भरपूर कृपा होगा। और शनिदेव को आपको प्रसन्न करने के लिए शनिदेव के मंदिर जाना है और भरपूर हनुमान जी की भक्ति करनी है, जिससे ये संवत्सर आपको अच्छा फलदायी रहेगा।
जी पंडित जी, हर एक त्योहार का स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंट होता है, उस तरह से एक साइंटिफिक सिग्निफिकेंट भी होता है। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप इतने बेहतरीन तरीके से हर चीज़ को एक्सप्लेन करते हैं, जिस तरह से आप ज्योतिषाचार्य के तौर पर समझाते हैं उसी तरह आप साइंटिफिक रीजंस भी देते हैं।
यस यस
तो मैं सीरियसली जानना चाहूँगी कि गुड़ी पाड़वा की अगर बात की जाए, इस बार नए साल की बात की जाए, तो इस बार अगर साइंटिफिक सिग्निफिकेंस इसका जानना चाहें, आप क्या कहेंगे इस त्यौहार के लिए?
देखिए, पहली बात क्या है, हमारा गुड़ी पाड़वा में जैसा आप समझ लो, मैंने बता भी दिया एक हिसाब से, फिर वो रिपीट करूंगा मैं।
हाँ हाँ बिल्कुल
गुड़ी पाड़वा यानी कैसा, गुड़ी यानी कैसा ध्वज, पाड़वा यानी प्रतिपदा।
जी हाँ शुक्ल प्रतिपद, हाँ
हमारा अमावस्या के बाद दूसरा पहला प्रतिपदा, दूसरा दिन आता वही प्रतिपदा। गुड़ी, गुड़ी यानी ध्वज, गुड़ी यानी विजय, गुड़ी यानी जीत, पाड़वा यानी जीत का पाड़वा।
हाँ
इधर से हम नया यानी समझने की बात कैसा है, ये साल जो हम शुरुआत कर रहे हैं पहला दिन, ये पहला दिन ही हम जीत से शुरुआत करेंगे, यानी हर जीत जीतना है, हर दिन जीतना है, because जीवन एक संघर्ष है, सबको मालूम है।
हम्म जी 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 जी
तो हमको कैसा है, ये साल जो गुड़ी पाड़वा हम मना रहे हैं, हर साल जो गुड़ी पाड़वा मनाते हैं, इस साल में हमको जीतना है। जीतने के लिए क्या, हम राजा मंत्री, सेनाधिपति, रसाधिपति, धान्याधिपति सब हम मानने सोचते हैं।
जी हाँ।
ये हम हमारे पंचांग में सब दिया जाता है, इसीलिए दिया जाता है।
जी।
ये सारे टेक्निक है हमारे इस साल को बेहतर कैसे बनाएं, इस साल में कष्ट क्या है, इस साल में अच्छा क्या हो सकता है, इसका टेक्निक है।
जी।
पहला साइंटिफिक कारण क्या है इसके पीछे, देखो पहली बात, जैसे ही सूरज मेष राशि में एंटर होता है, That is the first राशि, वो पहला राशि अपना मेष राशि में।
जी। हाँ। जी।
मेष राशि में सूरज एंटर करते उच्च के सूरज आते हैं, ठीक है।
जी।
तो मीन राशि से मेष राशि में एंटर होने का जो प्रोसीजर है उसी को बोलते हैं चैत्र प्रतिपदा शुक्ल पक्ष, यानी प्रतिपदा।
हम्म
हमने गुड़ी पाड़वा, युगादि या चेटीचंद उसी को बोले जाते हैं, क्योंकि यहाँ से सूरज उच्च में जाएंगे उत्तरायण में और पूरे अपने सब टॉप परचम पे रहेंगे एग्जाल्टेशन में।
हम्म हम्म जी जी।
तो एग्जाल्टेशन में सूरज जाने से ये बताते हैं भगवान कि जीवन बहुत कष्टदायक है, परेशानी वाला है, तुम्हारा will power बहुत हाई होना चाहिए, तुम्हारा मॉरल बहुत हाई होना चाहिए, ताकि आप जीवन के हर संघर्ष को पॉजिटिवली जीत पाओ।
जी।
नहीं तो देखो कैसा रहता है हमारा आज के दौर में, बारह तेरह घंटे काम करो कंप्यूटर के सामने या किधर भी वर्कलोड पे काम करो, बच्चे लोग डिप्रेशन के शिकार जा रहे हैं, उनको संस्कार कमी है, क्योंकि उस चीज़ का पढ़ने का ना पढ़ाने का स्कूल में टाइम है ना बच्चों को टाइम है।
जी।
ये सारे चीज़ें थोड़ा सा इनकलकेट करना चाहिए, उसको बच्चों में थोड़ा सा इन्वॉल्व करना जरूरी है, ठीक है।
जी। जी। जी।
और दूसरी बात कैसा है, जैसा आप नीम खाते हैं इसमें, ठीक है, और आम है, आम मिठास का प्रतीक है, टेस्ट का प्रतीक है।
जी। हाँ। हाँ,
नीम आके कड़वा है बट सच है, because truth is always cruel and truth is always right always.
सच है। इसके बेनिफिट्स भी हैं।
Yes. तो उसी प्रकार से नीम खाने के पीछे, नीम रहने के पीछे हाइजीन है, हेल्थ है और सच्चाई को समझने की शक्ति।
जी।
जो इंसान सच्चाई को समझ जाता है, भाई मेरा इतना कैपेसिटी है, मेरे को ऐसा चलना है जीवन में, मेरा ये लिमिटेशन है, वो इंसान कभी दुखी नहीं होता।
जी।
जब आपको मालूम है भाई आप पचास लाख का मकान नहीं खरीद सकते, तीस लाख का मकान खरीद के आप खुश रहना चाहिए।
खुश।
अगर पचास तीस के बदले पचास का ज्यादा प्रयत्न किया, दुखी होना ही।
जी।
ये संवत्सर उसी लिए बोला जाता है कि संवत्सर का राजा कौन है, इसको हमको कैसे पालन करना चाहिए, और ये संवत्सर का राजा शनिदेव है।
जी।
तो नेचुरली सारे लोगों ने लिमिटेशन में चलना जरूरी है।
जी। ज़रूरी है।
एक बात कैसा है, जो जितना चादर पांव पसारता वो खुश रहता, ये संवत्सर वही दिखाता।
खुश वही दिखाता है।
हाँ जी,
हमने ग्रहों की बात की पंडित जी, अब हम राशियों की बात करेंगे क्योंकि राशियों के बारे में जानना बेहद ज़रूरी है।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
राशियों की शुरुआत की जाए मेष राशि से। जी।
देखिए पहली बात कैसा है, जैसा अपना ये संवत्सर चालू होता है पाड़वा, राहु मेष राशि में, केतु अपना तुला राशि में, मंगल उच्च का मकर राशि में शनि के साथ प्लूटो के साथ है, अपने गुरु बृहस्पति और शुक्राचार्य कुंभ राशि में है, और मीन राशि में सूरज, बुध और चंद्र है।
हाँ। हम्म जी। हम्म।
ये ग्रह गोचर कैसा अलग अलग राशियों को अलग अलग फल देता, ठीक है।
अच्छा।
इसमें कैसा है, गुरु आकर अपने मीन राशि में तेरह तारीख को अप्रैल के एंटर कर देंगे कुंभ राशि से, उसका फल अलग रहेगा लोगों को।
जी। हम्म
और शनिदेव कुंभ राशि में आएंगे तीस तारीख उनतीस तारीख को अप्रैल के, फिर लेकिन जुलाई तक का अपना बारह तारीख को मीन में, में कुंभ राशि में फिर वक्री होकर प्रचलन करेंगे।
जी। जी जी।
इन राशियों को मैं बताऊंगा उक्त तरीके से कि कैसे कैसे राशियों कैसे कैसे फल देगा। पहली बात करते हैं मेष राशि।
मेष राशि की।
मेष राशि वालों के लिए यह संवत्सर बहुत बढ़िया रहेगा। नया काम चालू होगा, नए उनको आयाम मिलेंगे, will power बहुत जोरदार रहेगा, उनको काम करने में बहुत एनर्जेटिक रहेंगे, दूसरों को लेके साथ चलेंगे और कुछ बड़ा खर्चा होने वाला ये साल मेष राशि वालों के लिए।
जी।
कुछ शुभ कार्य के लिए हो सकता है, गाड़ी बंगले के लिए हो सकता है, या कोई प्रॉपर्टी वगैरह खरीदने का भी योग बनता है मेष राशि वालों को।
जी।
लेकिन मेष राशि वालों को एक टिप मैं देना चाहूंगा, अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना बहुत जरूरी है, ठीक है, ये हो गया।
अच्छा। जी।
दूसरा है वृषभ राशि। देखिए वृषभ राशि वालों के लिए ये साल बहुत अच्छा रहने वाला है। नया उनको कामकाज करने का मौका मिलेगा। थोड़ा सा जिनको साइ, साइ, साइनस का प्रॉब्लम वृषभ राशि वालों को ये साल थोड़ा सा परेशानी ज़्यादा झेलना पड़ेगा। बाकी जो लोग मीडिया फील्ड से काम कर रहे हैं और जो लोग एजुकेशनल फील्ड में काम काम कर रहे हैं उनको बहुत अच्छा सफलता मिलेगा ये साल वृषभ राशि वालों के लिए। गाड़ी सोच समझ के चलाना चाहिए वृषभ राशि वालों ने। पिता के साथ थोड़ा सा मतभेद के योग बन सकते हैं, उसको टालते जाए, सब ठीक आएगा तीन चार महीने में। और वृषभ राशि वालों को अप्रैल के बाद आने वाले समय में बहुत अच्छा होने वाला है। जिन वृषभ राशि वालों को शादी वगैरह होना है या डिले डिले हुआ है, होने का देख रहे हैं, उनको ये साल में शादी होने का निश्चित रूप से घटने का योग बनता है। दूसरा है अपना तीसरा राशि बनता है अपना मिथुन राशि। देखिए मिथुन राशि वालों को काफी परेशानी झेल रहे हैं, काफी दिक्कतें झेल रहे हैं मिथुन राशि वाले। काफी तीन साल शनि महाराज का ढैया, बेचारे बहुत परेशान हो चुके हैं वृषभ राशि मिथुन राशि वाले। मिथुन राशि वाले कामकाज में परेशानी, अपना पैसे पानी का परेशानी, परिवार में परेशानी, तबियत का परेशानी, दुनिया भर का यानी दंड उनको ही मिल रहा है, ऐसा हो गया मिथुन राशि वालों को। तो ये जो संवत्सर है, ये संवत्सर मिथुन राशि वालों को खुशखबरी देगा। हर एक चीज से उनको, ये सारे प्रॉब्लम से उनको निजात मिलेगा, रिलीफ होगा। और मिथुन राशि वाले ये साल गाड़ी बहुत सोच समझ के चलना है। जिन मिथुन राशि वालों को घुटनों में दर्द है उन लोगों ने अपने घुटनों का बहुत ख्याल रखना है। माइग्रेन वाले माइग्रेन का बहुत ध्यान रखना है। कृपया सर ढक के चले, धूप में सर ढक सर खुला रख के न चले तो मिथुन राशि वालों को अच्छा रहेगा। नया निवेश, नया कामकाज, नया कोई ऑक्यूपेशन, नया कोई व्यापार वर्ग वालों को शुरू करने का योग बनता है मिथुन राशि वालों को। दोस्तों के वजह से बहुत फायदा रहेगा, दोस्तों के वजह से आयम आवक अच्छा रहेगा मिथुन राशि वालों को। लेकिन दस में से तीन दोस्त थोड़े से सही नहीं रहेंगे, उनको चुनना आपका काम है। दूसरा है अपना कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए ये साल शुरुआत में थोड़ा सा दिक्कत भरा रहेगा, बाद में बहुत अच्छा रहेगा। जिनका शादी होना है उनको शादी होगा और नया काम कर नया काम होगा। कर्क राशि वाले पिता के साथ बहुत अच्छा उनका ट्यूनिंग रहेगा, बहुत उन, उनका पिता को कुछ अच्छा होने का, उनके वजह से अच्छा होने का योग बनता। पिता को कर्क राशि वाले पिता लो पिता कर्क राशि वाले जो भी हैं उनके पिता को अच्छा कुछ फायदा प्रॉपर्टी में हो गया, शुभ कार्य में घर में घटने का योग बनता है। और स्पेशली कर्क राशि वाले ये साल क्या करना है, देखो ये संवत्सर कैसा, शनिदेव इसके राजा हैं, ठीक है, और मेधाधिपति अपना मंगल हैं, तो इसकी वजह से क्या होता है, इसमें पति पत्नी के अंदर मतभेद होने का योग बनता है, जिसको कर्क राशि वाले ठंडे दिमाग से डील करना चाहिए। ठंडे दिमाग से पति पत्नी के बीच में जो भी सामंजस्य बना के चलना है, ठीक है।
जी,
और अपना सिंह राशि नेक्स्ट, सिंह राशि वालों को कोर्ट केस जिनका चल रहा है, लीगल प्रॉब्लम जिनको चल रहा है, वो लोग जीत हासिल करेंगे। और जिनको बीमारी में चल रहे हैं उनके बीमारी बढ़ सकता है, पिता का स्वास्थ्य में थोड़ा सा कमी हो सकता है।
हम्म
और अगर सिंह राशि वाले भगवान सूरज को जल चढ़ाना, गायत्री मंत्र का जाप करना और हनुमान जी के मंदिर में मंगलवार को जाकर एक पाव मीठा बूंदी चढ़ाना शुरू करेंगे, उनके पिता को भी अच्छा होगा, उनके कामकाज जो नहीं बन रहे वो कामकाज भी बनेगा, प्लस उनके बॉस बहुत मेहरबान होने वाले हैं सिंह राशि वालों के, लेकिन थोड़ा सा चिंतित रहेंगे, कामकाज बनने में दिक्कत रहेगा, स्वास्थ्य को लेके थोड़ा सावधानी बरतना बहुत जरूरी है। किन लोगों को, जिनको लीवर का प्रॉब्लम है, जिनको पेट का प्रॉब्लम है, जिनको वात संबंधित आर्थराइटिस संबंधित जिनको प्रॉब्लम है, वो लोगों ने बहुत ही अपना केयर लेना पड़ेगा ये साल सिंह राशि वालों। रही बात नेक्स्ट है कन्या राशि। देखिए कन्या राशि वालों के लिए ये संवत्सर अच्छा रहेगा, बशर्ते थोड़ा सा तबियत पे और पेट संबंधी बीमारी पे ध्यान देना है।
अच्छा।
बाकी कन्या राशि वालों के जिनकी शादी नहीं हुई, शादी होनी है, उनकी शादी होके रहेगी ये साल, अगर अगर वो फिट कैंडिडेट है तो होके रहेगी।
जी।
दूसरा, बच्चों संबंधित परेशानी रहेगा और जो बच्चे कन्या राशि वाले पढ़ाई कर रहे हैं, हायर स्टडीज में पढ़ रहे हैं, उनको काफी दिक्कतें फेस करनी पड़ेंगी। इसके लिए हनुमान चालीसा पढ़ें, शनिदेव के मंदिर जाए रेगुलरली, वो उनको बहुत फायदेमंद रहेगा, ठीक है। और दूसरा कैसा है, इसके अंदर कन्या राशि वालों को ये बहुत ध्यान रखना है, पेट संबंधी समस्या, पानी ज्यादा पीना है और वाद विवाद में ना उलझे। अगर कन्या राशि वाले वाद विवाद में उलझेंगे, सही बात ही बोलेंगे, वाद विवाद में उलझेंगे तो उनका नाम खराब होता, क्योंकि ये संवत्सर के राजा शनिदेव हैं, उसके ऊपर राहु उनसे अष्टम में बैठे हैं और केंद्र में बैठे हैं, इसका फल उनको विपरीत मिलने का योग बनता है।
अच्छा।
झूठे आरोप, आलतू फालतू के आरोप उन पे लगेंगे। अगर आप निर्दोष है उस पर ध्यान मत दीजिए, अपना काम करते जाइए, प्रभु पे छोड़ दीजिए, प्रभु सब ठीक करेंगे। नेक्स्ट है अपना तुला राशि।
देखिए, तुला राशि वालों के लिए ढैया चल रहा है, उसमें अभी ढैया के अंदर सात मंगल भी चल रहे हैं, तो इसका प्रभाव थोड़ा सा घर घर गृहस्थी के लिए अच्छा नहीं रहेगा। गाड़ी वाहन संबंधित सोच सोच समझ के चलाए, चोट लगना, घुटनों पे चोट लगना, पेट संबंधी समस्या, माता को खास करके परेशानी हो सकता है। बाकी विरोधी पक्ष से बहुत ज़्यादा परेशान होने का योग बनता है ये साल। इसके लिए कोई भी गुरु के मंदिर, यानी गजानन बाबा, साई बाबा, कोई भी आप समझ समझ जो गुरु बनते, दत्तात्रेय भगवान नहीं है, कोई भी गुरु नहीं, हनुमान जी के मंदिर जाइए हर गुरुवार को, देखो आपको अच्छा फल मिलेगा। और तुला राशि वाले अपने पति पत्नी के साथ जो कंफ्यूजन से जो भी समस्या उसको आपस में बैठ के सुलझाए, नहीं तो समस्या बढ़ेगा ये साल। अगला है अपना वृश्चिक राशि। देखिए, वृश्चिक राशि वाले ये साल बहुत अच्छा जाने वाला है। उन्होंने अभी दो साल से जो जो काम के लिए तड़प रहे हैं, परेशानी झेल रहे हैं, वो सारे सारे परेशानी उनके ये साल कम होने का योग बनता है। दूसरा, वृश्चिक राशि वालों के लिए आ, थोड़ा सा बड़े संतान से परेशान होने का योग बनता, उस पर थोड़ा ध्यान दे। और वृश्चिक राशि वाले थोड़े से नसों में जिनको प्रॉब्लम है, उन्होंने अपने थोड़ा नर्वस जो टेंडेंसी है उसको थोड़ा वर्कआउट करना चाहिए, सांस डीप सांस लेने का कोशिश करें। और वृश्चिक राशि वालों का जो भी मकान भूमि संबंधित जो भी चीज़ें हैं वो सारे चीज़ें ये साल उनके होंगे, कामयाबी मिलेगा। अगला है अपना धनु राशि। धनु राशि वाले ये साल खूब सारा पैसा देगा, आमदनी देगा और उनके इनकम में बढ़ोतरी होगा। दोस्तों से काफ़ी मदद मिलेगा, फैमिली वालों से भी मदद मिलेगा। और अभी तक का काफ़ी बेचारे परेशानी झेल रहे थे साढ़े साती के चलते, तो उसमें भी थोड़ा सा राहत मिलेगा क्योंकि शनि वक्री होंगे, थोड़ा फल अच्छा मिलेगा। लेकिन वृष सॉरी धनु राशि वाले बोलना करना थोड़ा लिमिट में बोले तो अच्छा रहेगा, ठीक है। और धनु राशि वालों को भी ये साल नया गाड़ी, नया मकान या नया कोई प्रॉपर्टी खरीदने का योग बनता है। अगला है अपना मकर राशि। देखिए, मकर राशि शनिदेव का है, शनिदेव उसी में बैठे हैं। मकर राशि वालों को साढ़े साती चल रहा है, ये अपना दूसरा चरण है, तीसरा चरण चालू होने वाला है, लेकिन उसके थोड़ा टाइम है। लेकिन मकर राशि वालों को तबीयत संबंधित थोड़ा सा परेशानी रहेगा, एसिडिटी ज़्यादा रहेगा, घुटने संबंधित प्रॉब्लम रहेगा, सर में दर्द हो सकता है। और जिनको मकर राशि और जिनको बहुत हाइपर होते हैं या जिनको बीपी है, उन्होंने थोड़ा सा बीपी पे ध्यान रखना जरूरी है, नहीं तो ये साल बढ़ने वाला है बीपी, ठीक है। तो दूसरा, मकर राशि वालों को पैसे पानी भी अच्छा रहेगा व्यवस्था ये साल, दोस्तों से मदद मिलेगा, छोटे भाई से काफ़ी मदद मिलेगा। छोटे भाई या बहन या छोटों से मकर राशि वालों को बहुत फायदा मिलने वाला है। अगर समझो मकर राशि वाले बॉसेस हैं, उनके असिस्टेंट, उनके जो नौकर है, उनको बहुत फायदा करके देने वाले हैं।
बशर्ते क्या, हनुमान जी का सेवा, शनिदेव का सेवा करना जरूरी है मकर राशि वालों को। लेकिन मकर राशि वाले थोड़ा सा ध्यान रखें कि उनके माता के स्वास्थ्य पे थोड़ा ध्यान देना जरूरी है, ठीक है।
जी।
कुंभ राशि अगला राशि अपना। कुंभ राशि वालों को साढ़े सात ही चालू हुआ पहला चरण है और कुंभ राशि में ही ये संवत्सर में गुरु और शुक्र गोचर कर रहे हैं, तो इससे उनको बहुत अच्छा फल मिलेगा। कुंभ राशि वालों को पत्नी के साथ अच्छा उनको एक टाइम स्पेंड करना या घूमना फिरने का एक मौका मिलेगा। और कुंभ राशि वालों को ये साल पार्टनरशिप्स में बहुत फायदा मिलेगा, पैसे पाने का बंदोबस्त अच्छा रहेगा। जिन कुंभ राशि वालों की शादी हो, सोच रहे हैं शादी करना, शादी कैसा होना, जब होना, सब इस साल में व्यवस्थित होगा, ठीक है। और कुंभ राशि वालों को आ, थोड़ा सा अपने गुस्से पे नियंत्रण करना है, उनमें नया एनर्जी लेवल, नया करेज दिखेगा, नया एंथुसियाज्म, नया will power दिखेगा कुंभ राशि वालों को।
जी।
एक अच्छा लीडर बनने का कैपेसिटी ये साल दिखेगा। लेकिन अपने लीडरशिप के क्वालिटीज को थोड़ा संभल के यूज करें, नहीं तो ज़्यादा एग्जैगरेट करेंगे तो रिश्ते खराब होंगे सबॉर्डिनेट के साथ।
जी।
अंत में अपना मीन राशि। देखिए मीन राशि का महत्व ये साल इसीलिए है क्योंकि मीन राशि के अंदर चंद्र है पाड़वा के दिन, बुध है, सूरज है। ये क्या दिखाता है, मीन राशि वाले पिछले दो साल से परेशान रहे हैं कि पिछले साल पिछले के पिछले साल उनको गुरुबल पूरा नहीं मिला और बारहवां गुरु चालू हो गया, तो उसके चलते मीन राशि वालों को उतना अच्छा फल नहीं मिला। ये साल अप्रैल के महीने के बाद इनको अच्छा फल मिलेगा, सब उनके व्यवस्थित अनुसार होगा। तबियत पे थोड़ा सा ध्यान देना जरूरी है। और मीन राशि वालों को दोस्तों से फायदा होगा, बड़े भाई बहनों से बहुत फायदा होगा। और मीन राशि वालों को थोड़ा सा पेट संबंधी परेशानी हो गया, पैसे का सोच समझ के करना है, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट में आके ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना गलत है। और किसी पे भी भरोसा करके पैसा देना या नहीं चुका देंगे करके ज़्यादा लोन उठाना बहुत गलत बात हो जाएगा, नहीं तो इसके चलते आपको परेशानी झेलना पड़ेगा। तो ये साल थोड़ा सा फाइनेंशियल चीज़ों में मीन राशि वाले संभल के करें तो बहुत अच्छा है।
जी।
ये हो गया अपना बारह राशि वालों के लिए महत्व। लेकिन ये की बात है, देखो मैं एक बात बोलूंगा हर राशि वालों के लिए।
जी।
देखो हमारे इस जीवन में ना अपने पांच देवी देवता हैं।
हम्म।
पहले भगवान है अपने माता पिता, उनको कभी नजरअंदाज नहीं करना, उनका कभी अवहेलना नहीं करना, पहला। दूसरे हैं जो गुरुजन हमको ज्ञान देते हैं। तीसरे हैं भगवान सूरज, जो प्रत्यक्ष देवता रोज दिखते हैं अपने को, रोज उनको रोज प्रणाम करो, जल चढ़ाओ उनको सवेरे उठ के, ठीक है। और दूसरे चौथे हैं अपना गौ माता। गौ माता आके अपनी माँ है, उनका पूजा अध्ययन करना जरूरी है। पांचवें गुरु है अपने जो हमारे बड़े होते हैं, जो हमारे वेलविशर होते हैं, वो पांचवें गुरु होते हैं, उनका बात सुन के चलने से भी अपने फायदा होता है। तो ये चीजें इस संवत्सर में हम मान के चलते हैं कि हम इन चीज को पालन करते हैं संवत्सर में। वैसे भी ये संवत्सर ही वृषभकृत नाम संवत्सर है, ये संवत्सर पहले से भी बहुत बेहतरीन अच्छा रहने वाला है, बशर्ते अभी हमने जो अभी तक का डिस्कस किया उन चीजों को थोड़ा ध्यान रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा।
पंडित जी, जाते जाते ये संवत्सर किस तरह फलदायी हो सकता है?
देखिए ये संवत्सर अच्छा रहेगा।
टेक्सटाइल मार्केट के लिए अच्छा रहेगा। आयरन इंडस्ट्री के लिए थोड़ा सा उथल पुथल वाला रहेगा। लेबर सेक्टर थोड़ा सा कॉस्टली हो सकता है। पेट्रोल नेचुरली देख ही रहे बढ़ रहा है, पेट्रोल बढ़ेगा और डीजल बढ़ेगा, फ्यूल एनर्जी जो भी वो बढ़ेगा, ऑयल्स बढ़ेंगे।
जी जी
और लेकिन इसमें कैसा है, थोड़ा सा हमारे देश के लिए, जो हमारे देश के लिए जो संवत्सर का योग बन रहा है, हमारे देश के लिए इन्फिल्ट्रेशन ज़्यादा हो, इन्फिल्ट्रेशन तो घुसपैठ ज़्यादा बढ़ेगा, यानी थोड़ा पाकिस्तान से, चाइना से, आपको तो मालूम है सब जगह से हम लोग घिरे हुए हैं, तो वो चीज़ें थोड़े हमारे देश में बढ़ेगा।
हम्म अच्छा। हाँ जी, बढ़ेगी।
आ, लेकिन थोड़ा सा पॉजिटिव हो के, जैसा मैंने बोला पहले ही बोला, संवत्सर का राजा शनिदेव है, तो शनिदेव क्या कंट्रोल है, पूरे कंट्रोल में चलाएंगे।
जी
मंत्री है अपने गुरु, तो क्या होता है उसमें द्वंद्व होता है, द्वंद्व यानी विरोधाभास। तुमने ये बोला तो हम ये करेंगे, हमने तो बोला तुम ये बोलेंगे, तो ये विरोधाभास को थोड़ा सा क्लियर करके अगर सारा जनता, गवर्नमेंट वगैरह इस चीज़ को समझ के चलेगा, खुशहाली भरपूर आएगा इस देश में, अच्छा होगा, हम जनसामान्य के लिए भी बहुत अच्छा रहने वाला है।
जी
बशर्ते मैंने जो बोला पांच गुरु, इन पांच गुरु को मान के चलो।
मान के चलो।
और वो the top of everything, इस संसार को भगवान राम जब कलयुग से गए, मैं अभी गुड़ी पाड़वा का ही बात बता रहा हूँ, जब भगवान राम ने वाली को मारा, सुग्रीव को बिठाया सिंहासन पे, गुड़ी पाड़वा के दिन ही बिठाया भगवान राम ने, तब भगवान राम उपदेश देते हैं कि ये कलयुग के बाद बहुत सारा द्वापर युग जैसा आगा, द्वापर युग में भी देखो अधर्म बहुत हुआ, ठीक है।
हम्म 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 अच्छा। हम्म हाँ हाँ
ये कलयुग जब शुरू होगा तब भगवान राम बोले कि सारे देवी देवता इस संसार से अप्रत्यक्ष रूप में रहेंगे, प्रत्यक्ष रूप में नहीं रहेंगे।
जी।
तो इस प्रत्यक्ष रूप से कौन रहेंगे इस धरती पे? सिर्फ हनुमान जी, बजरंगबली। सशरीर आज भी भगवान बजरंगबली रहते हैं हमारे देश में।
हम्म
हर इंसान का, हर जो बंदा भगवान की भक्ति करता है, वाहेगुरु बोलो, खुदा बोलो, अल्लाह बोलो या क्राइस्ट बोलो, जिनका भी पूजा करता है वो स्वयं परमात्मा बजरंगबली ही उन पे कृपा करते हैं, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है।
जी
पहला। दूसरा कैसा है, जो इंसान इस संवत्सर में शनिदेव इसके राजा रहने के चलते जो इंसान हनुमान जी का नित्य नियम पूजा करेगा, हनुमान जी के मंदिर मंगलवार शनिवार को जाएगा, जो बंदा हनुमान चालीसा रोज पढ़ेगा उसको कम से कम कष्ट होगा, ज्यादा से ज्यादा फायदा होगा। हाँ जी,
जी, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं गुड़ी पाड़वा की, नए वर्ष की, चेटरी चंद की, उगादी की, नए
धन्यवाद, धन्यवाद। आपको भी, सभी को भी, आपको और सारे दर्शकों को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी। तो हमारे साथ थे ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन जी, टैरो कार्ड मास्टर, अंकशास्त्र, वास्तु विशेषज्ञ। तो इन्होंने जो कहा बहुत बेहतरीन कहा कि जिस तरह से ये नया वर्ष हम सब के लिए बहुत कुछ नया लाने वाला है, लेकिन उसके पीछे मेहनत आपकी होनी चाहिए। हम संघर्ष तो करते हैं, लेकिन संघर्ष के पीछे जो फल होता है उसके लिए जो ज़रूरत है वो है धैर्य। धैर्य बनाए रखें तो आपको हर चीज़ प्राप्त होगी। पेशेंस बहुत ज़रूरी है, वायलेंस बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। हर चीज़ में वायलेंट होना is not that important. तो धैर्य बनाए रखें, पेशेंस बनाए रखें, डिटर्मिनेशन बनाए रखें, आपको आपके फल ज़रूर प्राप्त होंगे। बस अपने गुरुओं पर अपना विश्वास बनाए रखें और खुश रहें, अपना और अपनों का ख्याल रखें। आप सभी को गुड़ी पाड़वा की ढेर सारी शुभकामनाएं, चेटीचंड की ढेर सारी शुभकामनाएं। ये नया वर्ष आपके लिए फलदायी हो। तो वीकेबी विशेष में बस इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और मुद्दे को लेकर। तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।